कि हैं अब यह वेरी गुड इवनिंग वेलकम टू स्विल स्टाप हिमाचल स्विल स्टाप हिमाचल के यूट्व प्लाटपरम पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं मेरा नामेर उहित और आज की हमारी क्लास के अंदर सुडेंट्स हम डिस्कस करेंगे दा डेली सब्सक्राइब करेंगे जितने भी स्टुडेंट्स यहां पे जुड़े हैं सबको गुडीवनिंग नमस्कार राम राम एंड आई ये बढ़ते हैं आप क्लास की तरफ और शुरुवात करेंगे आज की हमारी क्लास की जिसके अंदर हम डेली के इंपोर्टन करेंट अफेस क को देख लेत हैं कि अज किनचंट की अंदर आज की हमारी क्लास के उसके अंदर को सबसे पहला टापिक हमारे पास आता है हैं हमारी एयरफोर्स भी यूगा में यह अभी निउज़ में निउज़ में कीह आया क्योंकि इसने 4 टार्गेट एक साथ हिट कर दिए enlarच आ इसका निर्मान अकाश मिसाइल किया जा रहा है सो करिए इसके बाद हम पढ़ेंगे एक report that is the let's 2023 reports अब यह जो report है यह logistic के साथ जुड़ी हुई है तो logistic index की इस report को पढ़ेंगे भारत देश के अंदर उसके बाद बात करेंगे नासा के mission की that is the Cassini mission उसके बाद भारत देश के अंदर हम culture की तरफ पढ़ेंगे और काशी तमिल समागम की बात करेंगे देखिए काशी तमिल समागम अभी वारानासी के अंदर नरेंद्र मोदी जी के दोरा भारत के प्रधानमंद्री के दोरा integrate किया गया that's why this is very very important और इसके चाल इसके चलता हुए मोदी जी ने दुनिया का सबसे बड़ा meditation center भी वारानासी के अंदर integrate किया है जिसमें 20,000 लोग एक साथ बैट कर meditation कर सकते हैं साथ स्टोरी का ऐसा building मोदी जी ने वर्ड लेवल पे integrate किया है उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो ककरापर atomic power plant के बारे में पढ़ेंगे ये भी अभी news में आता है ककरापर atomic power project उसके बाद हम pink ball bomb के बारे में पढ़ेंगे cotton पे लगने वाला ये जो कीड़ा है cotton पे होने वाला ये जो रोग है ये फिर से तेजी में है जिसके चलते हुए cotton के जो prices है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे फ्लक्शूर्ड होते हुए उसके बाद बात करेंगे यहाँ पर rats SEO की meeting की यानि की शंगही corporation organization का जो rats unit है इसकी एक meeting अभी होती है जिसके चलते हुए हम इसका discussion करेंगे उसके बाद भारत का fastest solar electric boat बारा कुड़ा तो बारा कुड़ा के बारे में पढ़ेंगे that is also very very important उसके बाद आगे बढ़ेंगे students और हम गोवा लिबरेशन दे की बात करेंगे गोवा लिबरेशन दे जो की 19th of December को observe किया रहता है चूँकि 19 December 1961 को हमने Portuguese से गोवा को acquire किया था उसके बाद हम international migrant day की बात करेंगे जो की 18 December को होता है और इसकी साथ साथ जो minority rights day है वो भी 18 December को observe किया जाता है तो यह आज की हमारी current office की class के topics रहे हैं students अब इन topics को आगे लेके जाके detail में current office को हम discuss करेंगे आईए बढ़ते हैं current office की शुरवात की तरफ और जो भी students यहाँ पे जुड़े हैं please share भी कर दीजे शेशन को तांकि आपके जो दोस्त मित्र यहाँ तक नहीं जुड़े वो भी पहुँच आईए बढ़ते हैं तो सबसे पहले current office की बात करेंगे पहले Dave के बारे में लेके जाने की यानि की प्रवासियों के लिए लोगों को रोट लोगों को जानकारी प्रोवाइड करवाने इंगले इस दिन को अब्ज़व किया जाता है तो माइग्रेंट स्टेक अब होता है international level पर 18 तरीक को इसको अब्ज़व किया रहता है अथारा दिसम्बर क्यों दिखे 18 दिसम्बर उनी सो नब्बे में युनाइटि निशन जनरल असेम्बली ने एक रेजोलेशन अड़ाप्ट कर लिया था यानि की दुनिया भर में जो माइग्रेंट्स रहते हैं उनकी जो फैमिली दे उनके राइट्स को लेकर कर लाइक कन्वेंश्ण winter कर आप्ट किया गया था इंटरनेशन जनरल एक और किया ऑप अधाप्ट किया गया था उनके दिसम्बर सकतर उननी सो नब्बे को और सन हजल में यानि की दास्साल बात से हमने स्टर्ट करना झैडलां पन्जवर्व क्रधा जा रहा है, इसका theme क्या रहा, that is promoting the safe migration, promoting the safe migration, ये हमें 2023 के international migrant day का theme देखने को मिलता है, ये जो days होते हैं, इनकी themes को लेकर paper में सवाल आता है, आप चाहें तो पिछला कोई भी paper उठागर देख लें, चाहें वो H.A.S का paper ही क्यों ना हो, आपको सवाल मिल जाएगा, चलिए, next current affair की बात करते है, minority rights day, तो दुनिया भर में जो minorities हैं, उनके अधिकारों की बात करते हुए, हम 18 तरीम को minority rights day observe करते हैं, और भारत देश के अंदर हमारा जो national commission for minorities है, वो इसको observe करता है, that is minority rights day को 18 December को, basically 18 December 1992 को declaration जो है, that is for the individual rights, जो की religious या linguistic, national या ethnic minorities से विलोंग करते हैं, उसको adopt क या गया था, United Nation के द्वारा, और उसी वज़ा से हम 18 December का जो दिन है, national commission for minorities भारत देश में भी observe करता है, world minority rights के देखने को बिलता है, celebrating the diversity and inclusion, celebrating the diversity and inclusion, ये हमें theme देखने को बिलता है, 2023 के हमारे world minority rights day का, आईए अगे बढ़ेंगे, अगले current affair की तरफ, अगला current affair क्या कहता है, the next current affair is all about the goa liberation day, अब goa liberation day की अगर मैं बात करता हूं, तो goa हमने पूर्तगालियों से acquire किया, ये बात आप सब को बता होगी, तो Portuguese से कब goa को acquire किया गया था, Portuguese ने कब goa को दिया, ये दज था, 19 December 1961, 1961, ठीक है, और goa भारत का जो राज है, full statehood का दरजा goa को मिला था, 1987 में, 1987 में goa को हमने statehood का दरजा दिया था, और goa हमने किस community से, basically किस देश से acquire किया, ये थे पूर्तगाली, ये थे पूर्तगाली, और आपको पता है, गोa भारत का पहला एक आसा राज्या है, जहाँ पर uniform civil code चलता है, uniform civil code, समान नागरिक सहिता, ये article 44 भारते सविधान का, article 44 of Indian Constitution लाग हुए यहाँ पर, क्योंकि जब goa को हमने पूर्तगालीों से acquire किया था, तो पूर्तगालीों ने goa के अंदर चला रखा था, क्या uniform civil code, तो uniform civil code तभी से goa के अंदर चलता रहे, क्या आप मुझे बताएंगे, besides the goa, goa को छोड़ दो, भारत का पहला ऐसा राज्य, जो uniform civil code को implement करने के लिए बड़ी तेदी से आगे बढ़ रहे है, मुझे comment section में बताएं जल्दी से, देखते हैं कौन बता पाएगा, भारत का पहला ऐसा राज्य है, जो uniform civil code को लागू करने की तरफ आगे बढ़ रहा है, और भारत देश के जो ग्रह मंत्री है, अमिश्या जी उन्होंने बताया कि हम एक देश की बात करते हैं, एक तरफ हम secularism की बात करते हैं, यानि कि धर्म निर्पेख्षटा की बात करते हैं, हम one nation, one law की बात करते हैं, तो समान नागरिक सहिता भारत देश में ह हर राज्य में हर राज्य में लाग होना चाहिए आपको पता आर्टिकल 44 इस पार्ट अफ डिरक्टिव फ्रेंसिपल्स ऑफ तर स्टेड पॉलसी और जो की भाग चार में आते हैं भारतिस्त अविधान के अंदर जी हां बिंग पहाडी जी बहुत बढ़िया यह राज्य है उ गयी ती उस गमेटी की अध्यक्ष्वता किस ने गरी थी तो उस कमेटी की अध्यक्ष्वता करी गई थी जस्टिस रंजणा प्रका Nova City. चलेए नाव हम आगे बनेंगे अगले करेंट अफिर की तरफ Canon देखते हैं क्या कहता है GC 8 न इक्स करंट अफिर क्या क्या जाता है 2023 तो इसको leads बोलते थे, leads, तो leads को भारत देश के अंदर release किया गया, logistic ease access, different state index या report of 2023, यह हमारे commerce and industry के minister आपको दिखाई दे रहे हैं, प्यूश गोईल साब जो इसको release कर रहे है, तो logistic को लेकर, logistic की ease को लेकर यह index भारत देश के अंदर publish किया गया है, देखें, इसकी शुर जवाज जो है, वो 2018 में इस norms के ऊपर की जाती है, और जब मैं logistic performance index की बात करता हूँ, यह पूरी तरह से service के ऊपर रधारित होता है, और वही यह जो हमारा logistic ease across the different state है, यह perception को भी देखेगा, और यह objectivity भी देखेगा, और यह पूरी तरह से robustness को enhance करता हुआ आगे लेके ज सके, देखें, भारत देख में बहुत सारे program जो है, जैसे पर्धानमंत्री गती, हमारा जो गती शक्ती scheme चल रहा है, वो भी इसी का एक model है कि हम भारत देख में logistic को और ease करना चाहते है, और तेजी से लेके जाना चाहते है आगे, तो यह पाचवा addition है, leads का ठीक है, क्योंकि बहुत सारी reforms जो logistic के अंदर आती है, बहुत सारे राज्यों में और के अंदर शर्षित परदेश के अंदर, यह उसको लेकर अपना data बताता है, अब यह report जो है, लगबग 7300 responses को cover करता है पुरे भारत देश में, भारत देश के 36 राज्य है, और के अंदर शर्षित हैं, उन सब में इसको cover किया जाता है, अब ranking आपके सामने आ चुकी है, तो यहाँ पर कौन कौन सी category में बाटा गया है, तो यहाँ पर coastal, landlock, northeast और unit territories, इस area में बाटा गया, और ranking आती है, achievers, past movers और aspires, ठीक है, इस level पर ranking यहाँ पर देखने को मिलती है, तो achievers में, coastal area में, अं संगना उत्तर प्रदेश देखने को मिलता है, नॉर्थ इस्ट में असम सिक्किम त्रिपुरा, यूटी में चंडीगाड़ और दिल्ली, उसी तरह से आगे बढ़ेंगे और इधर बात करते हैं, past movers में, coastal area में, कैरड़ा और महरास्ट्रा, landlock में मध्या प्रदेश, वाली केटिगरी में आएगा, ठीक है, coastal में आ गया, गोवा, ओडिसा, वेस्ट मेंद वाल, और यहां landlock में, बिहार, शत्तिसगर, हिमाचल प्रदेश और जारकंट, उसके बाद नॉर्थ इस्ट की बात करता हूँ, तो मणिपुर में घाल्या में जारब, और यूटी की ब आपर, थोड़ी सी बात यहां पर होगे, तेईस राज्या जो है, इनको स्टेट लजिस्टिक पॉलसी के तहट नोटिफाइग किया गया था, सोला राज्या जो है, इनको industry status के तहट नोटिफाइग किया गया और जो length है national highways की उसको 48% तक बढढ़ा दिया गया है, और digital reforms जै चीजिए पिम गति शक्ति और लोजिस्टिक डटा बैंक उनिफाइड लाजिस्टिक इंटरफेस प्लाटपॉंग जी एस्टी ये इंडिया की रेंकिंग को उच तर पर लेके जाने के लिए साहता कर रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं स्टुडेंट्स अगहारे अगले करें अपर कहता है अकाश मिसाइल अब अकाश मिसाइल ने चार टारगेट को साइमल्टेनियसली हिट कर दिया डाट वाइडिस इस वज़ा से यह न्यूज में आ जाती है अकाश मिसाइल जिसको डी आडियो के द्वारा बनाया गया का डिफेंस रिसर्च और डेवलप्पेंट ऑग्नेशन के द्वारा बनाया गया सो भारत का यह मिसाइल सिस्टम जो है यह आपको ध्यान में रखना है और इंडिया जो पहला देश मनता है जिसने और फंट के चार एरियल टार्गेट्स को 25 किलोमितर की रेंज में टेस्टफेर किया क्युक् Herman डेंज है क्यूंडों गयाटर की इस हुएливо कर सकता है कि ंडाड़ा कोई शक्रेट कर सकता है यह हमारा strong that is the akast missile सिस्टम, अकाश मिसाल सिस्टम हमारी पोर्सिस के पास है, इंडियन आर्मी भी 2015 से इसको यूज़ कर रही है, ये एक शौर्ट रेंज सर्फेस ट्वेल मिसाल सिस्टम है, और ये बहुत सारे बेसिकली मल्टिमल टारगेट्स वे एकी बार में हिट कर सकता है, सबसे बड़ी उ इसको हमने खुद बनाया, इसके अंदर एक electronic counter measures, speeches लगा हुआ है, और इसका पूरा का पूरा हमने mobile platforms के चलते हुए इसको configure किया हुआ है, अकाश वेपन सिस्टम पूरी तरह से खुद बनाया है, हमने DRDो के द्वारा बनाया गया है, भारत देश के अंदर, भारत देश के अ उपर पाए गए है, that is the enceladus plumes, वहाँ पर यह पाया गया है, so molecules पाए गए है, जिनके अंदर methanol है, ethane है, इसके साथ oxygen है, यह gases plumes जो है, यह saturation के मून के उपर पाए गए है, और Cassini mission ने यह data से यहाँ पर suggest किया है, तिके scientist जो है, उन्होंने बताया कि hydrogen cyanide जो है, इसकी presence है, methane की presence है, और alcohol के molecular oxygen के traces यहाँ पर देखने को मिलते है, Cassini spacecraft जो की first discovered large plumes of material escaping into the space from the Enceladus Southern Hemisphere in 2005, और इसी mission को आगे बढ़ाते हुए, नासा ने बहुत सारी चीज़े launch करी, तो 1997 में Cassini mission को launch किया गया था, और यह NASA का mission था, NASA का Cassini spacecraft पहला spacecraft था, जो की saturn के orbit करने के लिए भेजा गया था, अपने 13 साल की exploration के दौरान, that is the gases planet, सो 2004 से लिकर, 2017 तक इसने इसके rings और moons को study किया, और इसको basically बनाया गया था, इस तरह से कि यह saturn system को पूरी तरह से explore करके आएगा, Titan, जो की saturn का सबसे बड़ा moon है, उसके ओपर special focus करने के लिए इसको भेजा गया था, और इसने होईजंस lander के चलते हुए अपना काम किया, जो की Titan पे यह 2005 पे पहुँच गया था, यह NASA, European Space Agency और Italian Space Agency का एक joint mission था, that is the Cassini mission, Cassini mission, अब अगले करेंटर फिर की तरफ move on करते हैं, अगला करेंटर फिर देखते हैं क्या कहता है, अगला करेंटर फिर बात करता है, काशी तमिल समागम की, देखें जो मदुरही के राजा थे न, यहाँ पर एक कहानी सुनाता हूँ, मदुरही के राजा को लगता था, कि भगवान शिव का एक मंदिर, उनके एरिया में बनना चाहिए, तो वो काशी से, काशी से, शिवलिंग लेने के लिए चले जाते हैं, तो काशी से शिवलिंग लेके, जब वो वापिस जा रहे थे, तो रास्ते में एक जगा पर गवे, उनकी काउस थी, उन्होंने चला बन कर दिया, तो काउने हाथ कड़े कर दिये कि इस से आगे हम नहीं जा सकते, तो उसी जगा मंदिर बनाया गया, क्योंकि राजा समझ गए थे, कि शिव को उनकी मर्जी के मिना आप आगे नहीं लेके जा सकते, तो तमिल और काशी का जो सं मागब, यह संगबम जो है, यह एक भारत स्विष्ट भारत स्कीम के ताहिता है, अब इसको अगनाइस कहां पर किया रहा है, वारणासी के अंदर किया रहा है, मोदी जी वारणासी चले गए, और वारणासी जाकर मोदी जी ने इसको अगनाइस किया, ठीक है, तो जो राज हुए अगे जाने से मना कर दिया अब इसके लिए यह हमारा काशी तर र क्रशार माइस करने के लिए अंडर दा एक भारत स्वीशत भारत द्थीजी ने वारानासी गई हुए वहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा meditation center जो है उसका integration कर दिया this is the world's biggest largest meditation center that is स्वार्देव महामंदिर स्वार्देव महामंदिर यह जो स्वार्देव महामंदिर आप चित्र में देख पा रहे हो यहां पर 20,000 लोग एक साथ बैट कर meditation कर सकते है योगा कर सकते है इसके साथ साथ seven story इसको बनाया गया है स्वार्देव महामंदिर स्वार्देव महामंदिर इसका integration भी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया जब मोदी जी वारणासी गए थे अप्टर दा काशी तमिल समा यहां पर चार नुकलियर रियक्टर जो है यह आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है तो यहां पर पर चार नुकलियर रियक्टर की आगर मैं बात करता हो पक्रापर अटामिक पावर प्रजेक्ट का चोथा यूनिट जो है डाइट इस इन गुजरात 700 मेगावर्ट की क पैस्टी के साथ इसने कंट्रोलड़ फेजन को स्टार्ट कर दिया है तो यह बहुत जाला क्रिटिकल बन चुका है ठील तो कैस्ट्रोल्ड फिजन इसके बाद यह जो 700 MW का unit है यह largest indigenous nuclear power reactors का है तो यह nuclear power corporation of india limited के दोरा बनाया जा रहा है और यह जो reactors है यह heavy water reactor को pressurize करते हैं और जिसके चलते हो यह natural uranium को fuel के तोर पर इस्तमाल किया दाता है और heavy water को pooled के तोर पर इस्तमाल किया जाता है कंकरा पर atomic power station जो है यहाँ पर दो operating already दो operating हमारे जो है power plants चल रहे हैं जिसकी 220 MW की capacity है और 700 MW का unit 3 जो है यह commercial electricity 30 अगस्ते generate कर रहा है 30 अगस्ते generate कर रहा है और यहाँ पर कर मैं बात करता हूँ यह जो MPCI-LI एक public sector undertaking है department of atomic energy के अंदर सो 23 nuclear electricity reactor या only चला रहा है 7480 MW के फिर चले आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे target के साथ अगली बात करेंगे cotton की तो cotton में pink worms की बात यहाँ पर हम करते हैं तो pink ball worms जो है तो cotton जो है drop होते हैं दिखाई देखी क्योंकि यहाँ पर pink ball worm दिखाई दे रहा है तो cotton के जो prices है cotton candy के द्वारा री परसंट किये जा रहे हैं यहाँ पर decline दिखाई दे रहा है चुकि यहाँ पर pink ball worm जो है cotton crop में तेजी से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है हमारे जो central insecticide board and registration committee है जो कि यहाँ पर applications को लेकर work करता है insecticides को लेकर इसने 50 insecticide formulation for the control of pink ball worm को लेकर approval दे दिया है और यह ministry of agriculture and farmers welfare के तहित work करता है clear अब pink ball worm की बात करेंगे इसका scientific name क्या है पक्तिनोफ पोरा गौस्थी पेला भारत देश में और यह और यह all the cotton growing countries में आप पहुंच चुकिया पिंक बॉल्व मोस्ट डिस्ट्रक्टिव पैस्ट है cotton crop के लिए cotton crop के लिए clear so यह क्या करते है इसके जो basically females होती है यह cotton balls के उपर अपने egg चोड़ देती है और उसके बाद जब यह enda तूटता है so larvae जो है यह seeds को खा जाते है और fiber से होता है cotton का उसको damage कर दिया जाता है और भारत देश के कुछ इसो में pink ball worm जो है यह first generation transgenic BT cotton को भी resistant है जो कि यहाँ पर single BT gene के दोरा resistant है चलिए अगला सवाल अगला current affair संगही corporation organization के members ने मिलकर भारत ने दो anti-terrorism meetings organize करी है दो anti-terrorism meetings यानि की rats के साथ मिलकर rats के साथ मिलकर इंडिया का national security council secretariat जो है इसने regional anti-terrorist structure जो है संगही corporation organization का इसके साथ मिलकर दो meetings organize करी अब मैं हमारा जो regional anti-terrorist structure unit है अगर इसकी बात करता हूँ तो इसकी स्थापना ये शंगही corporation organization के तयात होई थी शंगही corporation organization के तयात एक permanent body है जिसका headquarter ताशकेंट उजवेकिस्तान के अंदर है और ये corporation को promote करने का काम करती है इसके साथ शंगही corporation organization की स्थापना 1996 में होती है शंगही 5 के नाम के चाइना के जाकस्तान किर्गिस्तान रशिया और तजिकिस्तान उसके बाद उजवेकिस्तान एंटर करता है उसके बाद भारत और पाकिस्तान इसमें एंटर करते हैं तो टोटल आठ कंट्रीज आपको देखने को मिलते हैं और प्राइमरी अब्जेक्टिव इसका क्या था शंगही corporation organization का नाट इस हमें regional corporation लेकिया नहीं है और अभी 9th country के तौर पर इरान भी इसका member बना है 9th member country के तौर पर और भारत और शंगही corporation organization की बात करते हैं तो इंडिया ने 22 सब्मिट जो है वर्चुली ओगनाइश किया था शंगही izable uh ситуating इंडिया सव्फ इसको नाम है यह रखागा है लांबी फिश होती है और इसको design किया गया है नवार्ट के दौर नवाल्ट के द्रीडिया और बेसिकली रउप noir दिआ इसको चोड़ दिया गया वेइक है जो कि 12 passengers को carry करके बड़े अराम से move on करती है 14 मेटर इसकी लंबाई है 4 पंट 4 मेटर की इसकी चोड़ाई है और top speed इसकी 12 पंट 5 नोट्स की है यानि की 23 किलो मेटर पती घंटा की इसकी top speed है और 7 घंटा यह single charge पे work कर सकता है क्योंकि एक electric boat है और इसके पास साथ एक twin 50 किलो वर्ट का electric motor लगाया गया है एक marine grade LFP battery लगाया गया है और 6 किलो वर्ट का solar power का सिस्टम इसमें लगाया गया है तो this one is very very important किसने बनाया मैजगा और डॉक लिमिटेड के लिए इसको बनाया गया है जो की eco friendly vessels जो है मुंबई डॉक पे लेके आ रहा है अब हम MCQs की तरफ बढ़ेगे तो जितने भी students यहाँ पर जुडे हुए हैं आईए MCQs को discuss करते हैं तो सभी बच्चे answer करेंगे so first question here पहला सवाल आ चुका है पहला सवाल दिखते है क्या कहता है India became the first country to demonstrate the capability of engagement of four aerial targets simultaneously with Akash missile system and Akash is a long range surface to air missile system Akash weapon system has been configured on the mobile platform and the Akash weapon system is indigenously designed and developed by Indian Space Research Organization देके last one is incorrect क्योंकि DRD उने बनाया है third one is correct this one is incorrect क्योंकि यह short range है कि this one is correct तो first and three is correct correct वाला answer करेंगे first and three मतलब option B first and three मतलब option B so बाखी students भी answer करें जतने भी students class देख रहे हैं आप लोग भी answer किजिए first and three हमारा answer यहाँ पे हो जाएगा चले next question की तरफ moment करते हैं तगला सवाल दिखते क्या गयता है दा लोगिस्टिक इस across the different state 2023 report was recently released by निती आयोग लेट्स वास conceived on the lines of logistic performance index of world trade organization as per the report the 23 states UTS have been also notified their state logistic policies to align with the national logistic policy double and view the other अगर हमेली इस अचीवर अंडर दा यूरें टेराट्री के टिग्री है हां जी तो बताएंगे देखें यह एस्पायर की के टिगरी में था आपने ध्यान से देखा हो था तो यह एस्पायर की के टिगरी में था ठीक है third one is correct this one is incorrect because यह word डेंक का था यह index वोर्ड्बैंकर रिलीज करता है उसके बाद पहला स्टेटमेंट यह नीती आयों दे रिलीज नहीं किया तो पर्स से कीन यंट और पूर्स इनकिरेक्ड और हमें इनक्रेक्डला बताने हैं पर्स ते किन यंट और उनक्रेक्ड एंड हमें इंकरेक्ट अंसर करना है तो ऑप्षिन डी हमारा राइट अंसर होगा अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल दिखते हैं क्या कहता है कैसी नी मिशन डाटा रिपोर्टेट प्रेजेंस आफ है ड्रों कार्वर्ण ऑन दा एंसलेडर जुपिटर सुन सेचुरन की बात नहीं कर रहे थे इस थे फिर्स अफ दिशन दो काशिव ताम अकाशी तमिल समागम वाज इनुग्रेट एं नमा घाट वरना सी रिसेंटली फस्ट एडिशन सेकेड नहीं नहीं थे ढीड है यह एंड आपके रपर अमेक पार प्रिजयक्टाट है और तीनों के सवाघ्ट दे संगाबम aims to further the spirit of the एक भरत स्वेस्ट भारत और फॉर यूनिट ऑफ कख्रापुर अटामिक पावर स्टेशन हैस कपासिटी आप नहीं पहले दो की तो 220 मेगावाट की है न हमने पड़ा तो फर्स्ट और सेकेंड इस करेक्ट फर्स्ट और सेकेंड इस करेक्ट क्योंकि पहले दो यूनिट की 220 मेगावाट की कपासिटी है तो फर्स्ट और सेकेंड इस करेंड अप्ट नहीं हमारा अंसर हो जाए है आई अगला सवाल दे कैसनी मिशन वास जॉइंट एंडेवर आफ दा नासा ये से और इतलियन स्पेस अ नॉटल मिनस्ट्री ना उसके बाद आगे बात करेंगे तप्रेशराइब है वी वाटर रेक्टर जाएगा अगले सवाल की तरफ बढ़ते है अगला सवाल दिखते है कहता है नेक्स्ट कोश्चन आगे अगला सवाल दिखते है दर रीजिनल अन्पी तर्रनर अस्ट्रॉक्चर अपट्ट्य। पॉपरेशन घ्टिर कोरपेशन स्थान स्थान अच्छिन थान स्थान में पढ़ता है नाग्य तरकमेडी स्थान में पढ़ता है। चानब ठीक है अब अगर हम करेक्ट वाला बताना चाहते हैं तो हम देखेंगे कि सेकंड स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है और इसी के साथ साथ हमारा फॉर्थ स्टेटमेंट भी करिक्ट है चुकि इंडिया ने 2015 में इसको ज्वाइन नहीं किया ऑप्शन डी हमारा राइट अं स्टेंजर्स एंड कार्व सेक्ड स्टिट्मेंट हाइड्रो कार्बन की बात हो रिया बढ़ यह एलेक्ट्रिक वोट है तो ऑप्शन भी इस करेक्ट कि अप्शन भी इस करेक्ट चले आगे बढ़ेंगे अगला सवाल गोव कब हमने पोटुगीस से लिब्रेट किया था उन्नेस दिसंबर कौन सा डेट था कौन सा इयर था यह तो डाट वॉस नाइटिन सिक्स्टीवन यह नाइटिन सिक्टीवन का टाइम था जब गोवा भारत देश में आ मिलता है अगला सवाल इंट्रनेशनल माइगरेंट्स दे कब अब्सर किया रहता है तो माईगरेंट्स दे माईगरेंट्स दे मआज के सेशन में जूडने के लिए है हमारा आखरी सवाल था इसी के साथ साथ हम आज की क्लास की अम्त की तरफ बढ़ते हैं और मैं उमीद करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा किसी भी स्टुरेंट को किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल या डाउट रहा हो you can ask in the comment section और अगर आपको क्लास अच्छी लगी होगी तो like, comment, share करना मत भूलेगा बहुत बहुत धन्यावाद दोस्तो thank you so much, have a good day thank you